बरसाने और नंद गांव की होली गजब है। यहाँ रस भरी गालियां सुनने और प्रेम में पगी लाठियां खाने के लिए युवक और बूढ़े साल भर इंतजार करते हैं। ये परंपरा सैकड़ों साल से चली आ रही है। न सिर्फ भारत बल्कि विदेशों में भी बरसाने की lathmar holi प्रसिद्ध है। हर साल यहाँ की होली का आनंद उठाने बड़ी संख्या में लोग बरसाने पहुँचते हैं। होली पर सब जग होरी ब्रज होरा की कहावत ब्रज में चरितार्थ होती है। Mathura के गांव बरसाने में कृष्ण काल से ही lathmar holi खेली जाती रही है। मान्यता है कि जब भगवान श्री कृष्ण बरसाना जाते थे तब वह राधा और उनकी सहेलियों के साथ हंसी ठिठोली किया करते थे। भगवान श्री कृष्ण की हंसी ठिठोली का जवाब राधा की सखियां डंडों से दिया करती थीं। तब से इस परंपरा का निर्वहन बरसाना और नंदगांव के लोग करते आ रहे हैं। नंदगांव के हुरियारे जाते हैं बरसाना। बरसाने के लोग होली का निमंत्रण लेकर नंदगांव पहुंचते हैं। वे नंदगांव के हुरियारों को श्रीधाम बरसाना आने का निमंत्रण देते हैं। बरसाने के इस निमंत्रण पर नंदगांव के हुरियारे फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की नवमी पर होली खेलने के लिए बरसाने जाते हैं। जब वो गांव पहुंचते हैं तब lathmar holi डंडों और ढालों से खेली जाती है। बरसाने की महिलाएं नंदगांव के हुरियारों पर प्रेम पगी लाठियों से प्रहार करती हैं और नंदगांव के हुरियारे लठ के वार से बचने के लिए ढाल लगाकर बचने का प्रयास करते हैं। पद्मश्री मोहन स्वरूप भाटिया बताते हैं कि करीब एक सौ सैंतालीस साल पहले तत्कालीन Mathura के अंग्रेज कलेक्टर एफ एस ग्राउस सैंतालीस किलोमीटर दूर स्थित बरसाना गांव में होली देखने के लिए घोड़े से गए थे। उन्होंने बरसाने की लठमार होली के साथ साथ गांव की होली के बारे में भी लिखा है। वे लिखते हैं कि जब बरसाने के हुरियारों द्वारा नंद गांव के हुरियारों पर लठ से प्रहार होता है तो मानो प्रेम रस बरसता है। यह अलौकिक नजारा होता है। इस समय नंद गांव के हुरियारे बरसाने की महिलाओं के साथ हंसी ठिठोली करते हैं। हंसी ठिठोली का जवाब देती महिलाएं नंद गांव के हुरियारों पर लाठियों से प्रहार करती हैं। Lathmar holi की तैयारी सुबह से ही शुरू हो जाती है। भांग की कुटाई और छनाई के साथ ही दिन चढ़ते ही नंदगांव के हुरियारे बरसाना जाने की तैयारियों में जुट जाते हैं। रास्ते में नंदगांव वासी अपनी पारंपरिक रसिया गायन के साथ गीत गुनगुनाते हुए, रंग अबीर गुलाल उड़ाते हुए, हंसी मजाक करते हुए बरसाना पहुंचते हैं।
barsana में पीली पोखर पर उनका अभिवादन करने के लिए लोग तैयार रहते हैं। फिर नंदगांव के होरियारे अपना पारंपरिक ध्वज लेकर बरसाने की गलियों की तरफ कूच करते हैं। तब बरसाने के लोग उन पर रंग गुलाल उड़ाते हैं। इसी के साथ शुरू होता है lathmar holi का वह अलौकिक नजारा जिसे हर कोई देखना चाहता है। श्री धाम barsana में श्री जी मंदिर पर नंदगांव के लोग हैं, लाडली के दर्शन करते हैं। लाडली मंदिर में बैठकर नंदगांव के होरियारे समाज गायन करते हैं। समाज गायन में जमकर गुलाल उड़ाया जाता है। वातावरण रंगीन हो जाता है। हर गली में रंग ही उड़ता है। Mathura से निर्मल राजपूत की रिपोर्ट।